दियर स्टुडेंट्स, जैसे कि हमने प्रीवियस सेशन में आपका अकाउंटिंग की फर्स स्टेप कम्प्लीट की, वो थी जर्नल एंट्री, अकाउंटिंग के अंदर आकाउंटिंग जो डबल एंर्टी सिस्टम से बनाया गया है उसको अकाउंटिंग को एज प्रोसेस बोला गया है, और प्रोसेस उन्होंग वाजाद Τन अगर कोई बिजनस ओग्मिरेशन पफॉर्म करता है, तो वो एक स्टेप में नहें करते हुए, वो चार स्टेप में करता है और आज बार ही आगई हमारे सेकेंड स्टेप की नाम है लेजर उस्ते देखिए बनाने वाले ने लूका ने जब इसको बनाया तो कुछ कॉमन सेंस से बनाया थी कि दुनिया के अंदर हर चीज कॉमन सेंस के बेस बनती है और मैंने आपको बता है अकाउंटिंग चार्स सेप में कम से कम क्यों परफॉर्म करनी पड़ती है क्योंकि क्योंकि उसका रीजन ये है हिमेश आप खहे रहे हैं वहापे खहे रहे हैं और वरुन आप भी तो उसके रीजन उसके पीच्छी रीजन क्या है रीजन यह है कि जैसे से हम स्टेप्स बढ़ाएंगे नेक्स स्टेप आजाएंगे हमारा डेटा जो है हैने हमारे बिजनस के जो ट्रांजिक्शन वो कम्प्रेस होते जाएंगे और वो कम्प्रेस कैसे होते है वो आज मैं आपको यहां पर बताऊंगा मातर जर्नल एंट्री में रहते हुए हम लोग कोई भी एक पर्टिकुलर ट्रांजिक्शन को भी एवैल्यूट नहीं कर पाते हैं अब एक particular transaction की nature को भी हम evaluate नहीं कर पाएंगे तो बिजनस तो पूरी पूरी बिजनस को कहां से कर पाएंगे इसलिए accounting लुका ने बोला मातर जर्ण एंट्री नहीं है accounting चाहर सेप्स होती है कम से कम चाहर सेप्स अब लेजर पोस्टिंग क्या है सुन दीजिए इसको perform किसे करना है क्यों करना है इसके पीछे का कहानी अब अगले चार दिन तुमको बिल्कुल भी सोचना नहीं में को आरा की नहीं आरा पाच्वे दिन पर तुम सबको लेजर पोस्टिंग perform करते आएंगे और समझेंगी क्य क्या कर रहे हैं हम यह गरेंटी में तो अगले चार सेशन तुमको बिल्कुल भी सोचना है आता मैं सोचना नहीं है अच्छा एक और बात सुनीचिए जिसको जरनल एंट्री आएंगी उसी को ही लेजर पोस्टिंग आएंगी मैं आपको के लिए वतरा हूँ यह जरनल एंट आपकाल पोस्टिंग पैले वो इंगलीस प्राइब के लिजर पोस्टिंग ए सेकन्स टेप ओप प्यांटिंग्टीं ट्रॉक्टर इंबल रेट्री किस्टम इस अप्रोसें को सिंग। इन जरनलाइंस ट्रांटिखरेट इन गर्डि क्रीट अर्सेंग अंअ बडुक्त लेजर पोस्टिंग एक अक्टिविटी है और लेजर अकाउंट एक प्लेस है जिस प्लेस के अंदर हम रिकॉर्डेट ट्रांडिक्शन है जरनल एंट्री हम जो भेशते हैं रिकॉर्डेट ट्रांडिक्शन है क्या जरनल एंट्री क्योंकि हम जरनल एंट्री में हम ट्रांडि हम जब वहां भेशते हैं तो उस भेजने के काम को बोलते हैं laser posting यहने इस अ एक्टिविटी अफ ट्रांस्परिंग देटा रिकॉर्ड डेटा इन अ पर्टिकुलर प्लेस यहने every transaction has specific place that specific place is known as laser account और laser account बनता कैसे आज मैं आपको वो भी सिखाऊंगा अब सर हमको practical point of view से तो सब भी perform करना है journal, laser, trial, final अगर मैं business की accounting करना चाहूंगा तो लेकिन मैं theoretical point of view से बात करूंगा सर में तो theoretical point of view से हमें कब laser posting बनानी है और कब हमें journal entry करनी है वो आपको eligible to perform the laser posting directly in new, in beginning only for beginners लेकिन इफ आप अच्छे से expert हो गए तो आप direct eligible हो laser posting परफॉर्म करने के लिए अगर मैं accounting करूंगा आज किसी की तुम्हें को journal entry के बिना भी laser posting बनाते आएंगे लेकिन तुम लोग beginners हो तो पहले journal entry सामने रखोंगे तब ही तुमको laser posting करते आएंगे और laser posting की साथ-साथ मैं आज आपका laser account का प्रोफारमा सखाऊंगा यह laser account क्या है हर एक ट्रानिक्षम का एक specific area जिसको हम देरे place और उस place के अंदर हम recorded ट्रानिक्षम जब भेजते हैं तो उस भेजने की काम को हम बोलते लेजर पूस्टिंग लेजर पोस्टिंगे लेजर अकाउंट इसके बाद इसको परफॉर्म करते हैं इसके परफॉर्म करने का परपस क्या है वो भी इन चार दिनों में हम देखते हैं कॉस्टन बनाएंगे लिखिए आज कॉस्टन एकदम शॉर्ट रहेगा गया पूछो क्यूँ क्यों आज मुझे एंट्री इस पर फोकस नहीं करना है आज मुझे लेजर पोस्टिंग कैसे करते उस पर फोकस करना है और एक बार सुलीजिए अगर एक बार तुमको लेजर प कहारी होती है बस वह आगई ना तुमको बाकी की स्टेप अपने आप आती जाएंगी कॉम्पलीमेंटरी में तो क्या आप सभी को जर्नल एंट्री इस हाई लेवल लो लेवल सब आती है रूल वाइस आती है तब भी आपको लेजर पोस्टिंग चलिए तो कॉशन में लिख अ कुछ ट्रौफि अपिटल के इंटिर बंती है भाई जानलाइज में दौलें क्यों फॉल्वीं ट्रांजिक्शन यह आपको कुछ ट्रांजिक्शन दियर रहेंगे बिजिनस के फै एंड्ड एंड ओपन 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 लेजर आप्नड यह ऐसे दियर रहेंगे आपको लेजर अकउंट आया शुरुल लीजिए तो इसका मतब्ब आपको लेजर पोस्टिंग भी करना या इन अकाउंटेंगी दो स्टेफ फोल रहे है ज़र्नलेंट्री के लिए उसने वर्डी उसके जानलाइस और लेजर अकाउंट याने लेजर पूस्टिंग करना है यह लेजर अकाउन खोल रहे है तो सब शोपीस के खोले है नहीं उसके असर पोस्टिंग करनी पड़ते इस इंपलाइट यहां आपको लेजर ना है ओपन लेज अकाउन फॉर लेजर पोस्टिंग क्लियर विक्चर समझा आपको क्लियर हाँ अब दो मत ध्यान दो किसकी बुक अब जतीन ट्रेडर्स एने आज हम सभी लोग जतीन ट्रेडर्स के अकाउंटेंट है अच्छा एक और बास तुम आज अगरे लेजर पोस्टिंग नहीं भी आती है टेंचन वाली बात चार दिन लगेंगे इस को आने में पाच्छो दिन पर आया जाएंगा गेरेंटी मेरी इस तो बिल्कुल भी पैनिक होनाने की नहीं आरा सर कैसे होगा रे तुम तुम ने तुम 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 तो भी में को रिएक्शन डे रहे हो हमारे तो ऐसे हाउब ऑज क्या कर रहा को दूसरी दुनिया के चल रहा कुछ तो भी कूछ क्यों? अरे 11 में सबकुछ नया नय था तो हमको लंगा ना भाई कोई दूसरा घरह का आगा कि उसे नॉलेज दे रहे हमको सम्झा आपको घ्लियर अरे सिंपल टेन तक यह कुछ पढ़ा के हमने अच तक फिर यह कहा तो जर्णल एंट्री लेजर पूस्टिंग करा चलो तो आज जत्रें ट्रेटर्स की दुकान को होगे जर्णल एंट्री लेजर पूस्टिंग करते हैं अब लिखिए अब यहां पर लिखिए जन्वरी 2022 ठीक है लिखिए एक तारिक Mr. जतीन Mr. जतीन comments comments का मतलब के बाता लाना मालब है आपको introduce चले का comments business with cash यह ऐसे आप गुमा के लाएंगो जता आपको यह जतीन ने नोटा लाई दुकान में अंदर ऐसा है और जतीन कौन है ओनर रुपीस कितना लाओं दुकान में बोल जतीन क्रिश्ना बेटा 25 करोर में कितने जिरो आते बता दो वाह बेटा तो तो मोज कर रहा है हां ना लाई लेको पाच लाग रुपे हां अब दो तारिक को दुकान बन थी तीन तारिक को अब ये कैश हम डिपॉसिट कर रहे हाँ पाच लाग रुपे में से चार लाग रुपे डिपॉसिट कर दो बैंक में क्यूं चोई हुरी होगे तो अरे भाई सही की नहीं तो लिखिए कैश डिपॉसिटेड इंटु बैंक किता करूं अभी हम दुकान बना रहे हैं यह अभी हम पर्चेसिंग करेंगे पहले खिए डिड़ मेंना तो दुकान से बनाने की एंट्री होती है माल लेने की फंच लेने की हाँ अब निखो पाच तरिक आप क्या हुआ आँ चार्ग तौन बन थी पाच्छतर और बन थी पाश्तर ये डेट है क्या ये डेट है लिखो लिखो स्वारी गलती हुई हाँ ठीक एकाई का देना बैंक देना कर रहा हाँ बस बैंक लिखो पास ता रिख लिखे अब हम cash purchase करेंगे माल cash purchase का मतलब क्या होता है goods purchase in cash देखो मैं फिर बोल रहा हूँ laser posting डिरेक्ट नहीं आएंगी अगर entry आएंगी तो ही आएंगा किता करूँ ठीक है ना नहीं डिरेक्ट नहीं कर अभी नहीं छे तारिक नहीं न बेटा रुक न तू तुम मैंसे cautioning युकरते हो हमेशा करा करो लेकिन ऐसा मत क्या को यार कुछ जो जो step-by-step सिखाने का method है वो तो step-by-step याँगा ना उसके अंदर छेड़गा नी मत करो कुछ कुछ हो क्यू अभी तक ऐसे कोई बैच बिगड़ी न मेरी तेने इंप्लीमेंटेट पॉलिसी वो सब्ड़ा आपको क्लियर भाई अगर ऐसा आज तो कोई बैच को डिस्ट्रेक नहीं हो है ने इन शॉर्ड वो पॉलिसी इंप्लीमेंटेट है हम उसको कंटिनू कर सकते है लिगिए अभी उधारी पर्चेस कर प्चुछा लिखो क्रेड़ी पर्चेस अब लेंग्वेज ऐसे आएंगा पता न आपको प्रेड पर्चेस अब तुशार माट अब तुशार माट कौन है ये पर्सन के आटी बिश्टर पर्सन और सब तुशार लिखा तो पर्सन का नाम रुपीज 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 पंदरा अज़ार पंदरा अज़ार एट टैन पर्सन टीडी आता ना टीडी एक लास लेको बस बस अब एक सेल करते सेल अच्छा दुकान बना लो करें पहले पुरी इस तो उपर में एंट्री लोंगा ने नहीं क्यों कि एंट्री जाबारें तो एंट्री पर फोकॉस करने हैं अरे एक बात तुमको लेजर पुस्टिंग हो गई ना तो एंट्री एक रहें दस रहे स्टेप सबका सेमें हाँ दुकान के अंदर फर्नीचर पर्चेस कर लिखो नगदी में अच्छा पेमें बैंक सिकरें पर्नीचर पर्चेस पर्चेस फ्रॉम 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 भावेश भावेश फर्मीचर मार्ट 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 बाई चेक बाई चेक रुपीज किपने का लूप चाह लग जमाए वैंक में पच्छास करें दुकान के इतर रॉवर रॉवर टेबल उर्पी सब मिलाके इसको बोलते फर्नीचर हां तीलियर चलो अब इसके एंट्री आदिये आज में एंट्री पर फोकस थे हो आप फटाफर एंट्री वारू चलो मेरा फोकस इसमें उल्ली लेजर के तो यह कॉस्टन आपको लिखा रहेंगा ऐसा अब हमको इतनी एंट्री करके फिर लेजर पूस्टिंग करना है चलो तो पहले जर्नल एंट्री का प्रोफार मां सबको आता है बचलो जल्दी पार्च निर के एंट्री करेंगे और नेरेशन घर पर लिखते बैठना उचो क्यों मेरा फोकस आज लेजर पूस्टिंग के हो solution in the book of किसकी बुके रे जतीन ट्रेडर्स जर्नल एंट्री जर्नल एंट्री चलो अच्छा अच्छा आज में आपको एंट्री नहीं सिखा रहा हूं मेरा फोकस आज लेजर पूस्टिंग पे तु एंट्री में रफ्टार में निकालूँगा अच्छा एक और बास सुन लीजीए सुनो सुनो अज आज मेंगे एवल पोस्टिंग करके लेजर अगाउंट में सिखा रहा हूंग आगे दो दिन बाद आपको प्रिपेर तरह सखाऊंगा ए इधा देखो आज के लिए ओपन लेजर अकाउंट को और शन्दिकन को आगे आएंगा प्रिपेर अलेजर अगा प्रिपेर आया तो उसको फिर लग और काम करना है उसको पर क्लियर यहांने उसके फिर बैलेंस निकालने पड़ते बैलेंस उसको बोलते प्रिपेर आज बैलेंस नहीं निकालेंगे आज सर्फ पोस्टिंग रहेंगे पर एंट्रीज चलिए प्रिफ टाइम तो ऐसे हो जारा कुछ ही नहीं चलिए ओके यहां लिकिने डेट पर्टिकुलर एलेफ डेबिट अमाउंट और क्रेड अमाउंट इन रुपीस चलिए हां पहले एंट्री क्या होंगी बोलो अब दो को एंट्री इस पर मैं फोकस नहीं कर रहा हूं कि मैंने आपको एंट्री पीछे सिखा दिये तो मैं रखतार में एंट्री कर दूँ क्या बाइक एश अकाउंट डेबिट टू क्यापिटल अकाउंट किता पास्लाक रूल बता हो रूल रियल और पीवन वेरी गुल पीवन आएंगा नमबर टू नमबर दुकान बनती ना लिगो जैनवरी दोजार बाइस उपर अब लिगो तीन तारिक को अब तीन तारिक को क्या हुआ देखो उपर कैश जिपोसिट किया बैंक को तो नोट आएगी गई गई और मुझे इसके पैसे बैंक से लेना बागी है तो इसकी एंट्री होंगी बाइ बैंक अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट अगर एंट्री नहीं आती तो छोड़े ना लेजर पोस्टिंग भी नहीं आएंगी कितना मौंट है फिर पास तरिक है ना पास तरिक क्या है अगर यह एंट्री नहीं आती है तो छोड़े ना फिर बोल रहो हूं में नहीं आएगा यह जनम में तुमको अमान को लो किती है नेक्स क्या है उधारी पर्चस किया ना तो माल आरा डेविट करो और इसके पैसे देना बाकी किसको तो जिसको कुछ भी देना बाकी और सुक्रेट करो पीवन से तो इसके एंट्री बनेंगी बाए वेरी गुड़ बाइ पर्चस अकाउंट डेबिट तू तु तु शार क्या था मार्ट तु शार मार्ट अकाउंट क्रेडिट आईविशन परसन नहीं अब बताओ कित्ते का माल है पंदरा जगा माल है तो पंदरा ज़र में से दस चकव आप करो पंदरा सौ तो तेरा हजर पांस हो आएगा ऊगे डन और लास्ट है फरनीचर पर्चिस किया है चेक से तो पेमेंट कहां से हैंगी बैंक से तो वाट कम से डेबिट फरनीचर कम से डेबिट अच्छा तारीक कोन सी तबेखंग तो साथ हैं तो मेरे पास फर्णिचर आ रहे हैं इसलिए फर्णिचर को डेबिट करो देखो मैं एंट्री पे ज्यादा टाइम क्यों नहीं दिया पता है आपको चुकि यहां अगर टाइम दूँगा तो लेजर पोस्टिंग नहीं सिखा पाऊं बाइस लिए टू अब एंट्री किसको नहीं आती है हाथ बगरो सबको आती है इंट्री पका चलिए किता मोंट है हाँ अब रियल लगा यहां पे और यहां पे पीटू अब यहां पे सुनीजे अब इसके बाद अकाउंटेंट सेकेंड से प्रफॉम करता है लेजर पोस्टिंग इसके बाद अकाउंटेंट लेजर पोस्टिंग करता है अब लेजर पोस्टिंग के लिए तुमको लेजर अकाउंट बाने पढ़ेंगे और लेजर अकाउंट क्य तुमने डेबिट किया है यह क्रेट किया है जिस भी चीज को तुमने डेबिट किया है वो सारे लेजर अकाउंट है पुझो क्यूं याद करो तुमने जिसको भी डेबिट किया है उसके नाम के पीछे क्या लगा है तुमने और जिसके पीछे अकाउंट लगता है वही तो ले देनी पड़ेगी उसका एक प्रोफार्मा है फॉर्मेट उस फॉर्मेट में उनको पोस्टिंग करेंगे उसको बोलते लेजर पोस्टिंग अब वो कैसा होंगा ध्यान दो देखो फिल से बूरू एक बार हर एंट्री में जिसको तुमने डेबिट किया वो क्रेट किया उसके नाम के पीछे तुमने क्या लगाया हुआ है अकांट यहींने वह सारे लेजर अकांट है उन्हें सबêmeको numéro killing का रिगा है अब यहां पर भॉल कितने लेजर अकॉंसरान बनेंगे वो कउन्दकन पड़ेगा वो कांट करन्य नगे तु लिजे, हर entry है, हर entry है, अच्छा, laser account, the pro pharma कैसा है, तो देखो, मैंने कहा बोला, laser account, what is laser posting? laser posting is a process in which recorded transactions are separated in a particular place. that place is known as laser account and the process of transferring transferring from recorded transition to a particular place that process is known as laser hosting समझ मैं राख ग्लियर? याने हम को अब सुनो, ध्यान दो अब अपने को यहां पे जितने भी अपने एंट्री में डेबिट किये नाम, वो सारे नाम को पहले count करना है डबल डबल चुनाम जा रहे हैं, उनको एक ही पर account करना है पुझो क्यों? क्यों कि उनकी सारे connections हमको वहाँ भीजना है और फिर उतने laser account बना के हमको posting करनी पड़ेगी जिसे पहले entry को क्या है? पहले entry किया है by cash to तो यहां पर पहला account बनेगा cash मैं numbering कर रहा हूँ, numbering कर रहा हूँ, मैं दूसरा laser account बनेगा capital जो एक entry में दो account बन गए अब थर्ड एंट्री क्या है, सेकेंड एंट्री क्या है बोलो by bank to cash तो एक तीसरा laser बनेगा bank लेकिन cash नहीं, कुझो क्यों? तो जितनी भी entries में आप repeat, repeat जो नाम कर रहे हो, क्या कर रहे हो? उसको एक ही बा लेना है और उतने account आपको बनाने है, पहले count कर रहे है हाँ, एक नट अब उसके बाद, सबको समझ में आ रहा है, क्या करना है हमको? हाँ, फिर next entry गया है, by purchase to cash अब purchase नाम नया है, इसलिए इसको नहीं जगर देंगे लेकिन cash हम already उपर counting में लेट चुके है, इसलिए इसको repeat में नाम देंगे सबको मेरी बाद समझ में आ रहे है क्या? कोई छूट रहा तो नहीं है ओके, फिर next entry है by purchase to dushar mara अब दाओ, इन दोनों में नया नाम क्या है? तushar तो dushar mara को एक नया laser account बनाएंगे purchase already counted है उसके बाद next है by furniture to bank अब furniture to bank में नया नाम क्या है? क्योंकि bank हमने already counting में ले लिया है इस तरीके से 6 अलग-अलग places देंगे क्या देंगे? और उन places को नाम दिया laser account क्या बनाएंगे? और उनके अंदर हम इनके transactions भीजेंगे उन भीजने को बोलते है laser posting अब वो कैसे होंगा देख लिजिए एक pro farma सिखा रहा हूं laser account का ऐसे 6 तुमको बनाना है कुछो क्यूँ? अब सर हमेशे 6 बनाओंगे क्या इस तर नहीं? depend on the transaction किते है अरे भाई अगर entity जड़ा होंगी तो नएने नाम जड़ाएंगे और नएने नाम जड़ाएंगे तो इतने laser account भी ज़्यादा बनेंगे ना? समझा आपको clear? सरफ ये example में 6 बन रहे समझा clear? अब देखो अब ध्यान दो अब इसका laser account का pro farma कैसे बनता है? मैं एक बना रहा हूं तुम छे बनाओंगे तो सर आप में बनाओंगे इनको copy paste करना है कि मेरी machine है तुमारा handmade है तुमको बनाने बढ़ेंगे चलो अब कैसे बनता है देखो इदर? ध्यान दो चलो आज अगर कुछ भी नहीं आता है टेंचन वाली बात? नहीं है अब चा तुमको हमें बनाने का टेक्निक कुछा रहा हूं कैसे करना देखो जाओ? क्या करना देखो जाओ? हाँ अब सबसे बेले यहाँ पे उपर हम लिखेंगे laser posting यहाँ से हमारा laser posting शुरू हो रहा है तो सर, in the book of लिखे गया नहीं कुछ हो क्यूं? उपर दिया हुआ है अब तर ने बस एक हीवा इतना पड़ता और उसी की account भी चल रही न? इसलिए हाँ हाँ अगर तुमको direct laser posting आती या आगे सिखाऊंगा तो फिर in the book of लिखना clear? चलिए अब दो बना में धान दो अब एक pro farma तुमको मैं सिखा रहा हूँ बाकी ऐसे तुमको अभी इतने बनाने 6 और एक बार तुमको बनाते आगे आगे सुनीजिए अब laser account having two side debit side और crate side लेकिन इसका pro farma journal entry जैसा नहीं बनता है इसका pro farma फिर कैसे बनता है सर तो एक बार यहां पर ध्यान दो देखिए इधर आज सभी को laser posting करते नहीं आएगी इसके लिए चार दिन लगेंगे तुम चार दिन बिल्कुल भी सोचना नहीं आ रहा की नहीं आ रहा होगे पाच्वे दिन पे आ जाएंगा guarantee मेरी देख इधर अब every laser has two side debit side and crate side every laser account has two side debit side and crate side अब यहां पर आएंगा पहले date date नहीं रही तो serial number पर देख लो लिखना बाद में फिर आएगा particular फिर यहां पर आएगा जेएफ जेएफ का मतलब जर्नल पोलियो क्याएगा देखो यहां लिखते लेफ laser polio और यहां लिखते जेएफ पूछो क्यूँ आगे बताओंगा इसका काम क्या है tacticalize में इसका काम है, theoreticalize में नहीं है और यहां पर आएगा amount यह बन गई इसकी पूरी debit side same side credit की same side credit की, बस same ऐसे करना है, फिर से date date नहीं तो serial number particular yes amount amount नहीं उचो क्यों हम journal entry में debit और क्रेट का सब amount करते थे यहां हम दोनों को side यह अलग दे रहे आवेज, दिख रहे दोखो यहां पर debit side कूरी अलग है और क्रेट सब अलग है तो इसलिए हम यहां लेखते ओपर debit और क्रेट यहने एक भाग debit का एक भाग क्रेट का laser account having two sides debit side and समझा clear पक्का एक भाग debit का एक भाग और यह laser account कौन सा है ऐसे 6 बनाओंगी अभी तो क्या आओंगे 6 अचा 6 बनाने की technique सीखू कैसा है सुनो एक मिनट आप धान दो बेटा लोग मेरे बस time नहीं है क्योंकि laser posting भी करनी शुरू इसलिए बूल रहा हूं समझो इसको अगर fast होता है तो अब यह यह बन गया हमारा एक laser ऐसे हमने कितने उपर count किये 6 फर्स नमबर कौन सा है laser का cash account तो यहां के उपर तुमको नाम देना है cash account उपर तुमको नाम देना है cash account यह बन गया है एक laser particular place जिसमें हमको cash के transaction भीजने मैंने आपको English में क्या बला था या चरो laser posting is a process in which recorded transactions are transferred in a particular place and that place is known as laser account and the process of transferring recorded transaction into a laser account known as laser poster इसके अंदर भीजने है cash के सारे information यहाने ऊपर क्या चल रहा था फिर्दिगा ऊपर mix चल रहा है अब हम यहां पर separate कर रहे है हर एक purpose है बनाने का देखो step का अब ऐसे कितने बनाओगे? अब इसे चे कितने बड़े बनाएं सर depends on the nature of transaction जितनी ज्यादा उसकी entries होंगी उत्ता बड़ा बनाना और हमिशा अदना चार लेजर बड़े बनाना कौन-कौन से? cash, purchase, sale, bank पुछो क्यूँ? इन सब के connection ज्यादा हो गए तो उनको place भी बड़ी चाहिए और बाकी सब के connection 5-5-3-3 line ने बनाया तो भी चलता है अब एक page में ऐसे चार आंदो चार किते आंदो? चार हाँ चार यहां पाच भी चलेगा कुछो क्यूँ? क्योंकि आज entry छोट कम है entries कम है ना 5 ही है ना जितनी entry ज्यादा उतना laser अपने को बड़ा चाहिए तो अभी एक page में तुम 4 बनाओ किते बनाओगे? 4 यहां पाच भी बनाए चलते हैं क्योंकि आज keyword हम open कर रहे हैं prepare में ज्यादा space लगती है अगर बोला prepare laser count तो उसमें ज्यादा space लगती है मेरी बात सभी को समझ में आ रहा है अच्छे से कोई doubt नहीं है मेरा सुरा गला खराब है इसके थोड़ा आपको sound थोड़ा अजीब और गरीब आपा होगा है ना? हाँ ठीक है चलो बड़ इसके लिए हम पढ़ाई रोग सकते नहीं ने बिडा चली शुरू करे अब ऐसे कृति बनाओगे? अब तुमको एक टेक्निक से बनाने की तुम यह करो पूरी एक पेज की बना लो और बीच में छुआ तुमको रफ करो देखो कैसे? अब देखो इसी को मैं दो बनाता हूँ दो देखो बच्चा लोग मेरे प्यारे शात्रो क्या करना? Eraser ले ना Eraser और यह पूरा एक पेज में बना लो फिर Eraser लेके बीच में करो Partition क्या करोगे? यह देखो ऐसा और यह Partition कर दिया तुमने ऐसा तो यह बन गए दो लेजर क्या बन गई यह? ऐसे पूरा एक पेज बना लो आप ऐसे चार पार्टिशन कर दिया आपकी खतम बिच्चर ठीक है? पैंसिल से करो पैंसे नहीं होता है पैंसे नहीं होता है पैंस का रबबर अभी दग बना नहीं है 2050 तक आते आते आ जाएगा उसके लिए बिटा आकको लेट पैदा होना चाहिए था जल्दी पैदा हो गए बगवान को बोलो हाँ लिखो यहाँ पे डेट पर्टिक्यूलर जेएफ यहने जर्नल पुलियो अमाउट एस सब में लिखना है बिटा यह इतना भाग डेबिट का क्या होगा यह? अब से भाग क्रेट का भी करना है डेट पर्टिक्यूलर जेएफ अब आउट इतना भाग डेबिटका इतना भाग क्रेड का आपको बच्छे लोग पार्टिशन करके दिया हूँ तुम लोग ऐसे पार्टिशन नहीं करना यह तुमको समझाने के लिए उख यह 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 ऐसा यह लाईन नहीं कीसा अब इसे ये वाली हां गंधी रिटी बहुत तुमको सब समझाने के लिए बरा जल दिल करो लेजर पूस्टिंग करनी अभी तक या भी नहीं है अब ऐसे छे बनाओ और उपर नाम को सबको काश में इंट्रीय हूं है कि में ये बच्च लोग सम्झेंगे तुम प्यूて रॉट बड़ा बना अब चलो मेरे छे बन गए अब कहा गया बच्चो बेटा जल्दी करो ना तुम क्या करना एक पेज में पूरे बना लो और बीच में इसे बार बार तुमको बनाने की जर्वत नहीं पड़ेगी में को यह कॉपी पेस्ट पुड़ता इसलिए मैं कॉपी पेस्ट कर रहा तो छे बनाओ और उपर नाम देदो सबको जिसका लेजर अकाउं नहीं देखे में को चुट्टी नहीं दूँगा एक डो तीन चार पाच छे बना रहें छे क्यूँ उपर एंट्री देखके काउं करना जो नाम रिपीटिट होंगे उनके बनाना नहीं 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 ओके तीन बहर बोल दिया रिपीटिट नाम का डबल डबल नहीं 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 चलो अब पहले लेजर का नाम क्या था बोलो विटा बोलो कैश दूसरा नाम क्या था विटा था नाव क्या था तीसरा नाम क्या था बच्चे लोग बैंक अकाउंट मेंड़ बच्चे लोग थी निसलों में नाम था फिर नेक से पर्चेज अकाउंट अकाउंट लुकत दरूरी है पीछे नाम की पीछे अकाउंट नहीं लिखा तो Nolets account हाँ था हाँ नाम के बाद इच अब को ने तुशार मार्ट अकाउंट अकाउंट लिखना कमपसरी है तभी उसकी पेस्टन लेजरकाउंट की अब इसके अंदर क्रिप्निक क्या करेंगे पोस्टिंग अचा लेजर अकाउंट का प्रोफार में आ गया बोलो में सत्थ डेट पर्टिकुलर जेफ अमाउंट बस एक बाग डेबिट का सेम बाग क्रेट का जेफ को फुल को में जर्नल फोल्यों इसका काम अभी नहीं है ट्र इसलिए छोटा बनाओ क्या बनाओ जेफ का काम चुटा है अरे जेफ का काम अभी नहीं है ए बनाना है बाते करते हैं चलो अब सब लोग अपना दिल ठाम के बैठो पुछो क्यों अब मैं आपको लेजर पोस्टिंग सिखा रहा हूं समझिए अब पूरा विशह तुरा दस अब रुक जाओ पे नीचे करो बैच चलो सब लोग नीचे करो पर देख लो कैसे होती है लेजर पूस्टिंग सुनीजिए ध्यान दो अभी हम पोस्टिंग कर रहें पोस्टिंग याने क्या वो रिकॉर्डे ट्रानिशन उनके लेजर अकांट में बेज रहें अब बेजने ग्राइनगा तरीका कैसा एक बाद सीख लो, देखो हाँ सब से पहले क्या करना है लेजर कोस्टिंग करने के लिए तारे लेजर अकांट पहले बना लो, तो हमने देखा कि ऊपर count करके 6 लेजर बनते, देखाना अपन में, हाँ आप दो में, ध्यान दो, सुनो दर लेखो, अब क्या करों एंट्री सामने रखो और जिसको जिसको डेबिट किया है और क्रेट किया है तुनो जिसको भी डेबिट किया है और जिसको भी क्रेट किया है सभी के लेजर में पोस्टिंग करनी है सभी के और लेजर में पोस्टिंग करने का तरीका अब देखो अधर हो सकता है आप जो मैं सिखा रहा हूं तो किसी को नहीं समझे एक बार में नहीं आएंगा दूसरी इंट्री में आएंगा तीसरी मादैंगा पोस्टिंग करना दो दिन 15 में पूरा लेजर का सिनरीव长 दिर्टमस ट्रूर अब इधर एक बात तुमको लेजर पोस्टिंग करते हैं, फिर तुमको कुछ नए सखाना ही नहीं रेखा थे, अब पहली सारी एंट्री सामने रखो और एक एंट्री की पोस्टिंग करना है, अब जिसको भी आपने एंट्री में डेबिट किया है पहले इंट्री में डेबिट कास को पका केया है कैस को दिख रहा है कैस्ट कौन्डबिट इस आई reviewed Cash account का debit side तुम को दिख राव क्या कां दिख राव बो एक नरुकुम यह जोचालो नहीं के इतना भाग debit का है हमें इतना भाग निस्कै और हा स्टृ। legg क्रिश के debit में जाओं क्यां खैस सक्के डेरी में क्रिश को मुझा थैस तो कैस के debit side में जाओ अदर अंदर और नाम अंदर लिखो अपोजिट side का अपोजिट side का अपोजिट कैस अपोजिट side में आपकोजिट side में ऑफ ठेको यहने debit side debit or credit के सभी के effect करने है, पहले debit करता हम, पहले entry का, हाँ, जब तक एक entry के debit के और credit के सारे laser की posting होती नहीं, वो transaction incomplete है, क्या है, और अगर एक भी effect छोड़ दिया, तो third step tally नहीं होती, trial balance, third step tally, यहने वो बता देंगा कि भाव, उपर गड़ी है, जा उपर, जा उपर, जा उपर, जा उपर, फिर हम first aid box निकालते हैं, और first aid box नहीं, rectification of errors, समझा आपको ग्लियर हूँ, हमाना toolbox है, क्या है हमार वो, सुनो, तो उसकी नोबत नहीं आए, इसलिए cash के debit side में जाओ, अब cash का laser खोला मैंने, और उसके debit side में जाओ, हाँ, cash के debit side में, अंदर नाम लिखोगे opposite side का, अब बताओ debit का opposite कौन है credit, तो credit side में किसका नाम है, तो यहाँ पर पूरा उठा के, अब देखो हमने opposite side में नाम क्या लिखा हुआ है, यह, two capital account, यह पूरा उठा के लिख दो, पूरा उठा के, two capital account, two capital account, अब सुनो, मेरी बात सुनो, ध्यान दो, समझो सिसको, लेकिन जब amount लिखने की बारिया हैंगी, amount, तो amount capital की नहीं लिखना, आपने कौन से laser में पोस्तिंग किये, तो amount मुझे उसी की चाहिए, अब आप बोलोंगे sir, क्या ही फरक इसे में, आगे 3-4 effects आएंगे तब, अरे जहां पर 1 debit, 2 credit होते हैं, तो वहां पर amount हो जाएंगी, अलग, तो amount फिर किसकी लिखना, जिसके laser में पोस्तिंग कर रहे हो, उसकी, amount किसकी चाहिए, जिसके laser में पोस्तिंग कर रहे हो, amount, अब बताव मैंने कौन से laser में पोस्तिंग कि cash के amount में को यहां पर cash कर रिखना है, आगे high level जब पोस्तिंग होगी न, वहां पर amount का ही पूरा खेले, इसलिए मैं day 1 से ही सिखाता हूँ, यह हो गया, एक effect, क्या हो गया, यह हो गया, अब भी तक transaction incomplete है, पुछो क्यों, cash के laser में किया, लेकिन वो capital रहे गया न, जब तक debit or create के सारे lasers में posting नहीं कर रहे हो, तब तक कि वो transaction incomplete छोड़ना नहीं, अब बताओ, अब पकड़ो capital को, अब बताओ entry में capital को क्या किया है, entry सामने रखो capital को क्या किया है, entry में capital credit, entry में capital credit, entry में capital credit, credit, तो capital के credit side को जाओ, अब capital account खोलो, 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 हो गया के खोल गया, हाँ, अब capital के कौन से side में जाएंगे, credit क्यों, चुगि हमने entry में capital को credit किया है, इसलिए posting भी उसी side में करेंगे, समझ में आ रहा क्या, हाँ, अब capital का credit side उनको दिख रहा क्या, कहां दिख रहा है, इत credit side में दिख रहा हो, तो capital के credit side में जाओ, और अंदर नाम लिखो opposite side का, अब बताओ, credit का opposite आने क्या debit, तो debit में किसका नाम पढ़ा है, entry में, अब debit में चाहिए, एक नाम पढ़े रहे हैं, दस, opposite side के सारे नाम आएंगे, आएंगे, तो अब opposite side का नाम उठाओ, और यहां लिखने की बारी आएंगी, तो आपने जिस laser में पोस्टिंग किये, amount मुझे उसी की चाहिए, अब बताओ, आपने कौन से laser में पोस्टिंग किये, तो capital के सामने amount किसकी पढ़ी है, पाच लाग, तो हमको amount वो चाहिए, amount जिस laser में पोस्टिंग करो, उसकी, जिस laser में पाजी रोगे ना, बस, ऐसे करना है सभी एंट्री की, खतम, अब बताओ, खेल किस पे, एंट्री में की laser पोस्टिंग पे, एंट्री पे है, अरे एंट्री गलार, तो laser पोस्टिंग, टाटा भाई भाई, है ना, तो राहूल रांदी बन जेंगी, और अगर एंट्री सही, दो मोधी, सिंपल, समझा, चलो, ओके, यहां पर जान दो, आज समझा गया, अब फिर से, अब बताओ, डेबिट की, डेबिट के laser में पोस्टिंग हुई, और क्रेट के laser पोस्टिंग हुई, transition complete, क्या हो गया, बुल जाओ, अब पकड़ो next entry, अब next entry क्या है बलो, बाई बैं account debit to cash round, एक एक पकड़ना, आराम, आराम से, चलो, अब पहले debit को पकड़ेंगे, बताओ entry में प्रथम debit किसको किया, देख न, entry सामने है न, देख, फिर से देख, फिर से देख, फिर क्यों ऐसा कर रहा, cash क्यों बुला, इनने ध्यान नहीं है, cash बनो उसने, बेमान ही मत कर, य हाँ, चलो, इधर आओ, बहुत इजिए चलर है, क्या है, एक बार आने को नाम सास, एक बार, एक entry आगे ही, बाकी सब ऐसी करना है, चलो, हाँ, अब पकड़ो bank को, अब बताओ, पहले debit को पड़ो, entry में debit को सुगिया है bank को, हाँ, तो पहले bank के लेजर में पोस्तिंग यह फिकिन सबी के लेजर में कोस्तिंग करना, debit के भी और के बहुति सारे, हाँ, आप भी को यहाँ पर अब bank account खुले सामने, अब bank account तुमको दिख रा, अब बताओ, entry में bank को क्या किया है, entry में bank को debit किया है, जर्रनल entry में bank को debit किया ही, तो bank account के debit side में जाओ, जाओ, बैख अ अब बैंक काओंगा debit side तुमको दिख रहा क्या का दिख रहा है यह इदर तो bank का debit यह bank का credit यह तो entry में मैंने bank को debit किया है तो entry में bank को debit लिया इसलिमे bank के debit side में जाओंगा और अंदर नाम लिखूंगा opposite side का अब बताओ David का opposite गया होता है credit क्रेड़ीट side का नाम देखो अंदर अब entry में entry में देखो credit side में किसका पड़ा है समपुर्ना देख entry में second entry में जो नाम किसका पड़ा है देखो यह पूरा उठा की copy paste कर दो to cash account अब बताओ जब अमाउंट लिखने की बारी आएंगी नहीं आपने कौन से लेजर में पोस्टिंग की तो अमाउंट मुझे एंट्री में जो बैंक्राउंट के सामने पड़ियोंगी वो आएंगी समझा आपको clear अभी नहीं पड़ेगा लेकिन आगे अमाउंट का ही पूरा खेले समझा apprendre क्लिएर जैसे जाल के बढ़ेंगे गेर की जाड़ी का िसरे गेर में आएगए बढ़कर जाएंगे यह अधिक आम ग्लिए समझा आपको क्लियर तेंच मतलों आद नहीं आया कल तो आई जाँगा डेफिनिटली सब देखो अब बताओ हमने बैंक के लेजर में पोस्टिंग कर दी अमाउंट लिख लो अब हो एक एपर क्या हो यह यह देबिट का एक इसेट आप अब हमने अगर डेबिट के लेज़र में पोस्टिंग किया और क्रिडिट के लेज़र में पोस्टिंग नहीं किया तो यह नांस आफीजव व你想 responsible अप हमने एंट्री में बैंक को डेबिट की अब उसके लेजर में कोई लेजर में पोस्तिंग नहीं हो यह ना बेजो चलो अब तुनो अब यहां पर अब आप सुनों जान दो इस सॉरी हां अब एंट्री में मैंने कैश को नील क्या किया है, बता, देख सामने देख, sort of entry में cash को क्या किया है, Neil, hai, बोलने अइसा, दिखरे देखो, तो cash के कौन से side में, じゃあ, तो cash कौंझ खोलो, यह पहला number दिख रहा cash fraud हमारा, हाँ, अब cash के कौन से side में जाओगी, create side में, پूछ हो, क्यूंकि मैंने entry में cash को credit किया है इसलिए और cash के credit side में अंदर नाम लिखो debit का अब बताओ debit side में नाम किसका पड़ा है यह उठा के पूरा डाल दो copy paste by bank account इसको बोलते है laser posting इसको बोलते है laser posting समझा आपको clear आज सब perform करो आगे क्यों करते हैं सब आपको समझाएंगे अब बताओ लेकिन amount लिखने की बारी आएंगी जब तो हमने कौन से laser में posting की cash के तो amount भी आवेज cash के आएंगी कहां गया cash count चार लाग रुपे अब तो debit का posting हो गया क्रेट का posting हो गया transaction complete entry number third तो debit के और create के सारे effects करते जाओ समझाएंगे आगे आगे आओ next अब third entry क्या है बोलो by purchase to cash फेले एक को पाओ debit को अब अब अधा entry में debit किसको किया है purchase को तो purchase के debit side जाने का purchase account तुमको दिखरा क्या debit side दिखरी क्या तो purchase के debit side में जाने का अंदर नाम लिखो opposite side का अब opposite side में नाम किसका पड़ा है देखो लिख दो कितना चिल्डर का में इस ते चिल्डर क्या होंगा यह भी नहीं आया तो का करोगे बस चुलूबर पानी में लेके डूब मरना चुकि यह 10th से easy है बहुत चिल्डर है कुछ नहीं है अले 10th में दो पाइथा गोरा स्थेरा में रंकुस्ट भी थे यहां ऐसा कुस्ट नहीं है कुस्ट तो बहुत easy है भई सही कि नहीं महां तो पता नहीं क्या ही होता था वह कौन सा कास एंगल कास लेजरी वीचर कोई पल्ले ही नहीं पढ़ा सकते हो चलो कि frightened her average look in to amount लिखने की बार करेंगे amount तो amount इसकी लिखोगे जिस agent में posting की उसके छोन रहे परकेस परचेस कंगाए हीझी मायगी 25 तो अमाउंट आएगी 25 जा देखो मैं एकदम स्लो ले रहा हूँ एकदम फिर भी नहीं आ रहा पूछो शिवांग तेको आ रहा क्या भी हाँ मैं उल्ला ना तीन इंट्री में आता है ते आजेंगा हाँ कंफूस दो होगा ना पैले राई में भई अब जब आगे पूरा के लमाउंट आए किसका आएगा हाँ जैसे आगे बढ़ोगे मैं लेवल बढ़ाते जाओंगा हाँ चलो आज बेसिक है क्या हूं ली चलो अब ज़िए हमने कौन से लेजरम पोस्तिंग की कैश के अब पगड़ो कैश के लेजरम पोस्ति चलो अब बताओ हमने एंट्री में कैश को क्या किया है यह वाली एंट्री में कैश को क्या किया है तो कैश के कौन से साइट में जाओ में क्रेट साइट अब कैश की तुमको क्रेड़िट साइट डिखरी क्या तो क्रेट साइट में अंदर नाम लिखो अपोस्ति साइट का अब क्रेड़िट का अपोस्ति क्या होता है डेविट तो डेविट में नाम किसका पड़ाए देखो तो वो नाम लिख दो बास अंदर बाए परचिस अकाउंट लेगिन अमाउंट जब लिखने की बारी आएंगी तो कैश के सामने जो अमाउंट पड़ियोगी वो लिखना चिसर रुप्षिवांग समझ में आ रहा क्या पोस्तिंग पर सिखो पोस्तिंग में काल में काम पूरा पोस्तिंग है बशर सेट का पिलाद बाजी ने करो आगे इतना expert बन जाओगे कि देखकर ही direct course नहीं आई नहीं तुमको ठीके clear? ऐसा भी बनोंगे टेंचे मतले हो बनते बनते अरे बच्चा direct दोडना सीखता क्या? पहले वो हाँ हाँ क्या बोलते हो उसको English ट्रॉलिंग ट्रॉलिंग करता फिर स्क्रॉलिंग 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 करता है ने हाँ फिर चलना सकीए फिर दोड़ता तो वैसे ही step by step आ जाएगा आती आती आ जाएगा हाँ बरवसर रखो मुझे बरवसर ए इजदे गुरे चलो एगदम चिलर का हमें क्या है? अब बताओ अब पकड़ो next entry अब next entry क्या है बोलो buy purchase to share mark दिख रहा तुमको हाँ पहले एक एक करो एक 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 पकड़ो अब पहले debit को पकड़ते हैं अब बताओ entry में debit को की आए तो purchase के debit side में जाओ अब purchase account के debit side में जाओ और अंदर नाम लिखो credit का अब credit में नाम किसका पड़ा है लिख दो लिख दो तुशार माट लेकिन जब सार्थक amount लिखने की बारे आँगी तो amount मुझे जिस laser में posting की उसकी अब बढ़ा amount किता है तुशार 13500 तो amount में को purchase की चाहिए यह हो गया एक effect क्या हुआ अच्छा एक और बास सुन दो अगर debit के laser में posting की और credit की सुनेगी तो transition incomplete क्या हो गया वो फिर आगे trial balance error बताएंगा फिर first aid box खोलना पड़ेगा है ना तो ऐसा काम नहीं करना ओके बिट्टा वैसे मैं सिखाऊंगा आपको आपको देने का क्या काम में आता है वो भी आपको deliver किया जाएगा ओके चलो बस सबर रखो दी दी रहे हां पर मैं घाई गरबड़ी नहीं करूंगा ये base है क्या है ये जितना मजबूत होता अच्छा हाँ ज्यान दो अब यह बताओ मैंने अब बताओ purchase के laser में पोस्टिंग कर दी लेकिन तुशार मार्ट के laser में पोस्टिंग करना बागी है ना चलो बात तो बात में भूलना नहीं है अब बताओ तुशार मार्ट को हमने entry में क्या किया है तो तुशार मार्ट laser खुलो और उसके create side में जाओ अब तुमको credit side डिकरा क्या एक बाग debit का एक बाग credit का तुशार मार्ट के create side में अंदर नाम लिखो debit अब debit का entry में नाम क्या पढ़ा है देखो by opposite side बोलते है इसको तुशार मार्ट के create side में debit का नाम अब debit में entry में नाम पढ़ा है by purchase account तो हमने यहाँ पे नाम लिख दिया इसलिए entry सामने रखो क्या करोगे हाँ शुरवात ही दुनों में entry सामने रखो हाँ बच्चा लो एक caution task तुँँगा assignment में कर क्या होगे ना very good क्या बच्चा ऊशार होगे हाँ कित आमाउंट है तेराजार पांच्ट एक जब basic level दूँगा इसलिए यह यहाँ entry आज हाँ अब बताओ क्या हमने दोनों साइड में posting कर दी तुशार माट के से कर दी पर्चेस में भी कर दी transaction complete next last entry है हाँ अब entry क्या है सामने रखो पहले by furniture to bank पहले एक एक करके अब पहले furniture को पहले entry में furniture क्या किया है एंट्री में furniture क्या किया है debit किया है पका तो furniture account के debit side में जाओ अब furniture का laser खोलो खुल गया furniture के कौन से side में जाओगे debit side create side दिखरे दूंको तो furniture के debit side में जाने का और अंदर नाम लिखो credit का अब देखो entry में credit का नाम कौन सा है तो नाम हमेशा opposite side का आएगा to bank account लेकिन जब बाहर ही आएंगी amount लिखने की तो जिस laser में posting कर रहे हो amount आएगी उसकी अब furniture के सामने amount कौन सी बढ़िये अचा तो amount आएगी furniture की हो गया लेकिन बच्चो को बस इत लास बाद हाँ लास्ट अब पकड़ो furniture को debit कर दिया हमने अब bank के credit में posting करना बाकी है ना मारो मारो अब बता entry में bank को क्या किया है credit किया है तो bank के कौन से side में जाओं बोलो very good bank का credit side तुमको कहां दिख रहा यह देखो इत्ता भाग debit का इत्ता भाग credit का तो bank के credit side में अंदर नाम लिखो debit का अब देखो entry में debit में नाम किसका पड़ा है पर नीचर का लेकिन amount bank की अब bank के सामने amount कौन सी पढ़ी है entry में देखो entry में सामने रखो पूरा के लेंटरी में है हो गई laser posting debit के भी सारे एपक्स की और क्रेट के भी इसी को बोलते बंदर करते आया पक्का हां कल इससे लेवल बढ़ाऊंगा आगे हां सब्सक्राइब करना है तो असके लिए पहला फंडा साइड वही अमाउंट वही नाम अपोजिसाइड था बोलो में साथ साइड वही अमाउंट वही नाम देखो इधर कैसे अब पहली एंट्रिया किये देखो कैश को डेबिट किया है तो कैश के हमने डेबिट साइड में गये रखी साइड कौनसी वही रखी जिस लेजर में पोस्टिंग करें उसकी बढ़ावेगी नहीं अमाउंट भी रखी लेकिन सब नाम हमने क्या लेका अपोजिट साइड का यह देखो तो इसलिए इसका फंडा है साइड वही अमाउंट वही नाम अपोजिट साइड क्लिए विक्चर याद रहेंगा हाँ सुनो अब इसके बाद भी बुल गए तो क्या तो सुन लेना इसके बाद एक और बेसिक फंडा है इसके बाद भी बुल गया तो क्या सुनो जिसका भी लेजर अकाउंट रहा उसके अंदर उसका नाम कभी नहीं आता देखो तो यह एक फंडर रखना हमने कैश के लेजर में एक भी कैश के नाम सेंट्री की गया इसके नाम हमेशा अपोजिट साइट का हैंगा तो यह दो ते में पंडे बेसिक रखने ना तो आपका मिस्टेक्स नहीं होता तो एक लास्ट क्यूशन बोलो साइड वही अमाउंट वही नाम अपोजिट साइट का प्लियर चलिए